जब भी म्यूचुअल फंड में एसआईपी के तौर पर इन्वेस्टमेंट करने की बात आती है तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन्वेस्टमेंट कितना करना है और इन्वेस्टमेंट कैसे करना है। तो अगर आप लोग भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं एसआईपी के तौर पर या लमसम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे दो तरीकों के बारे में जिसका इस्तेमाल करके आप ये पता लगा सकते हैं कि आपको म्यूचुअल फंड के थ्रू कैसे इन्वेस्टमेंट करना है और कितने अमाउंट का इन्वेस्टमेंट करना है। अब बाय द वे आपके फ्रेंड सर्कल या आपके कम्युनिटी में किसी को म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है लेकिन वो कंफ्यूज्ड है, तो उसके साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करना ताकि उसका काम भी बन जाए। सो विदाउट एनी डिले शुरू करते हैं वीडियो को, क्योंकि आपको पता है कि चैनल पर नए हो तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। अब म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप लोग दो तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है गोल के अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करने का, मतलब कि आपको आपके गोल के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना है, आपको आपकी फ्यूचर रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना है। नहीं समझा अभी तक? मैं हूं ना समझाने के लिए। लेट्स टेक एन एग्जांपल और इस चीज को आसानी से समझते हैं। लेट्स से आज से दस साल बाद आपको तीस लाख रुपए की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है, तो आपको करंटली कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ये थॉट प्रोसेस आपके दिमाग में रन करना है। अब ये चीज ना हर किसी के साथ रिलेट कर सकते हैं। लेट्स अगर फाइव ईयर के बाद में किसी को अपना घर लेना है या फाइव ईयर के बाद में किसी को मैरिज के लिए प्लानिंग करनी है या अपने चिल्ड्रन के एजुकेशन के लिए प्लान करना है, तो इस हिसाब से प्लान किया जाता है। आपको दस साल के बाद रिक्वायरमेंट पड़ेगी तीस लाख रुपए की, तो आज से आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। लेट्स से आप लोग इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज के आसपास का अमाउंट इन्वेस्टमेंट करते हैं पर मंथ के हिसाब से, और वहां पर अगर आपको चौदह परसेंट के आसपास के रिटर्न मिलते हैं तब जाकर आपको दस साल के बाद तीस लाख रुपए की रिक्वायरमेंट फुलफिल होगी। तो ऐसा करके आप लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं तो दस साल के बाद आपको थर्टी लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट कॉर्पस मिलेगा। अब आपके इन्वेस्टमेंट का गोल छोटा भी हो सकता है और टाइम पीरियड भी कम ज्यादा हो सकता है। तो आपको आपके इनकम के हिसाब से आपको कैलकुलेट करना है कि आपको फ्यूचर में कितने अमाउंट की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। अब फ्यूचर में उतने अमाउंट का कॉर्पस बिल्ड करने के लिए, उतने अमाउंट की अवेलेबिलिटी करने के लिए आपको ऐसे कौन से इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में इन्वेस्टमेंट करना है ताकि वो गोल फुलफिल हो सके। अब बाय द वे आप लोग इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं, कितना इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए और कौन-कौन से असेट क्लास में आपको कौन से टाइम पर इन्वेस्टमेंट करना है, तो ये सारी चीजें डिपेंड करती हैं आपके एज फैक्टर के ऊपर और एज फैक्टर के हिसाब से ही ये इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेट्स अगर आप लोग फोर्टीज या फिफ्टीज में हैं तो आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए और अगर आप लोग ट्वेंटीज थर्टीज में हैं तो आप रिस्क ले सकते हैं। सेकंड अप्रोच है इनकम परसेंटेज अप्रोच, मतलब आपके इनकम का एक पर्टिकुलर परसेंटेज आप इन्वेस्टमेंट करते हैं। लेट्स से आपकी सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड की, let's say twenty percent of salary amount आप लोग इन्वेस्टमेंट करने का प्लान करते हैं, तो ऐसे कंडीशंस में आपकी हर मंथ की इन्वेस्टमेंट होगी टेन थाउजेंड रुपीज की, विच इज फिफ्टी थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट। और ऐसा तो नहीं है कि आपकी इनकम उतनी ही रहेगी, क्योंकि जैसे जैसे टाइम निकलते जाता है वैसे वैसे लोगों की इनकम बढ़ती है और अगर आप लोग भी ये परसेंटेज को बढ़ाते जाएंगे तो आपके इन्वेस्टमेंट का अमाउंट धीरे धीरे बढ़ते जाएगा और आपका इन्वेस्टमेंट का कॉर्पस इतना बिल्ड हो जाएगा कि आपको उस कॉर्पस से, और अगर आप लोग कंटिन्यूअस इन्वेस्टमेंट करते हैं और इस वाले अप्रोच को फॉलो करते हैं तब आपके इन्वेस्टमेंट की वैल्यू मल्टीप्लाई होगी, आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलेगा और आपके फ्यूचर की रिक्वायरमेंट भी फुलफिल होगी। बाय द वे आप लोग दोनों में से कौन से तरीके का इस्तेमाल करके इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे, let us know in the comment section. By the way इन दोनों ऑप्शन में से आप लोग कौन से वाले ऑप्शन से इन्वेस्टमेंट करेंगे कमेंट करके बताओ। demat account ओपन करने के लिए टॉप थ्री ब्रोकर्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप लोग demat account ओपन कर सकते हैं और स्टॉक market में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। I hope कि आज की इस वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूएबल लगा होगा। अगर आपको कंटेंट वैल्यूएबल लगा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और अपनी कम्युनिटी में भी शेयर करना। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।